तो hello students इस वीडियो में 2 important update करना है लागतार कुछ बच्चों का doubt आ रहा जो कि C.A. final number 2024 में exam दे रहा है ध्यान से बाते को सुन लिजेगा जिनका exemption left हो गया उन्हीं को permanent exemption के लिए apply करना में 2024 में left हो गया उन्हीं बच्चों को apply करना अब बच्चे मेरे से ये doubt पूछ रहा है कि exam form फिल करते समय है किया exemption detail को fill करना चाहिए exemption left हो गया तो अगर आपका exemption left हो गया then exemption detail को fill नहीं करोगे permanent exemption के लिए apply करोगे exam form फिल करते हैं, normal exam form फिल करना, वहाँ पे कोई भी exemption, detail fill नहीं करना, लेकिन अगर आपका exemption left हो गया, तो permanent exemption के लिए apply कर देना है, I hope कि आपका doubt clear हो कि अप buradan exemption must open कर दिया गया है, क्याहे last day, CA final number 2024 वालो बिच्चों के लिए, तो 26-2024 है, कैसे apply करना, जिन बच्चों को normal exemption है जिन बच्चा का exemption left नहीं हुआ उनको number 2024 में CA final का exam देना है और अगर उनको exemption है तो वो लोग जब exam form फिल करेंगे तो exam form फिल करने के दोरा automatic exemption detail फिल होगा अगर नहीं होगा तो आप लोग फिल कर दीजेगा I hope कि आपका doubt clear हो गया और है students कैसे exam form फिल करना मैंने already video बना रखा video का link आपको description में मिल जाएगा CA final number 2024 का exam window को open कर दिया गया है I hope कि आपका doubt clear होगा कैसे exam form फिल करना video का link आपको description में मिल जाएगा जिन बच्चों को exemption नहीं है तो exemption detail में कुछ भी नहीं फिल करना I hope कि आपका doubt clear होगा एक और चीज़ कुछ बच्चा गलती से exemption detail फिल कर देते हैं कोई बात नहीं दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा कहां पे जब exemption window open होगा तो CA final number 2024 का exemption window open होगा तो आप लोगों को चेक करना पड़ेगा चाहे जो लोग पर्मानेंट exemption के लिए अपलाई किये या जो लोग normal exemption के लिए अपलाई किये एक बार अपना exemption status चेक करना होगा वो कब open होगा जब open होगा तो charter studies update कर देगा वैसे आप लोगों के जानकारी के ल बॉक्स में thank you लिखेगा चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जबर कीजिए क्योंकि CA final number 2024 एक्जाम related सारा अपडेट इस चैनल पे मिलेगा और कैसे एक्जाम पॉम फिल करना कैसे पर्मानेंट exemption के लिए अपलाई करना वीडियो का लिंक आपको description में मिल जाएगा मिलते हैं next वीडियो में